Hello everyone, today's topic forearm lateral projection. जो आज का हमारा टॉपिक रहेगा उसमें हम डिस्कस करेंगे फोर आर्म का Lateral view kese krte hai। लास्ट वीडियो में जो हमने डिस्कस करे थे इसमें हमने एपी व्यू के बारे में बताए थे कि एपी व्यू कैसे करते हैं, DIRECTION क्या होगी, CENTRING POINT क्या होगी, FACTOR क्या रखेंगे, FFD क्या रखेंगे। आज की हमारी स्लाइड है Lateral view के बारे में समझते हैं। फर्स्ट पॉइंट है position of patient at cassette. जो पेशेंट की POSITION होगी और कैसेट कैसे रखेंगे उसे समझते हैं। फ्रॉम द एपी POSITION, सबसे पहले आपको एपी POSITION व्यू में लाना है, जैसे कि यहाँ पे हमने लिख दिए हैं as in the previous slide projection. यह आपकी एपी व्यू है। अब क्या करना है, आपको एल्बो जॉइंट से क्या करना है, फ्लेक्शन करना है, कितना, 90 डिग्री का। अब यहाँ पे फ्लेक्स्ड लिखा है तो यहाँ पे दो पॉइंट होते हैं, पहला होता है आपका फ्लेक्शन, दूसरा होता है एक्सटेंशन। अब यहाँ से एल्बो जॉइंट से देखेंगे ये आपका एक्सटेंशन एरिया है, और यहीं पे अगर इसे आप इंटरनली रोटेट 90 डिग्री में करते हैं, 45 डिग्री में करते हैं, 135 में करते हैं, तो ये आपका एरिया हो गया फ्लेक्शन। तो यहाँ पे दो पॉइंट क्लियर हो गए, पहला होता है आपका फ्लेक्शन और दूसरा होता है आपका एक्सटेंशन। नेक्स्ट पॉइंट है, अब क्या करना है हमें, ह्यूमरस। अब ह्यूमरस से क्या है, ये जो आपको बोन दिख रही है ये ह्यूमरस है जिसे हम आर्म कहते हैं। अब ह्यूमरस से क्या करना है, इंटरनली रोटेट करना है, कितना, 90 डिग्री। अब यहाँ पे अगर यहाँ पे दो पॉइंट आप देख रहे हैं, ये है आपका इंटरनली, यहाँ पे होता है एक एक्सटर्नल और दूसरा होता है इंटरनल। अगर यही आप सीधा होता, अगर इसे आउटसाइड करते हैं अपोजिट साइड, तो ये आपका हो जाता है एक्सटर्नल। अब क्या करना है हमें, इंटरनल साइड रोटेट करना है, कितना, 90 डिग्री। जब तक कि हमारा जो मीडियल एस्पेक्ट है, जो ये मीडियल एरिया दिख रहा है अंदर की साइड का, इसमें क्या क्या होगा, अपर आर्म, ये जो आर्म एरिया है, दूसरा एल्बो, तीसरा फोर आर्म, फोर्थ आपका रिस्ट और फिफ्थ आपका हैंड। ये क्या हो जाए, टेबल के कांटेक्ट में ना आ जाए। तो यहाँ पे देखेंगे इसका मीडियल एस्पेक्ट अपर आर्म हो गया, एल्बो हो गया, फोर आर्म हो गया, रिस्ट हो गया और ये आपका हैंड हो गया। ये क्या है आपका, इसका मीडियल एस्पेक्ट टेबल के कांटेक्ट में है। अब नेक्स्ट पॉइंट में क्या होगा, एक कैसेट हमें लेना है। कैसेट कितने इंच का लेना है, हमें टेन बाई ट्वेल्व इंच का एक कैसेट लेना है। अब जो इसकी लोकेशन होगी, लोकेशन क्या करना है, अंडर किसके रखना है, फोर आर्म के। अब यहाँ पे हमें ये, ये फोकस करना है, जो इसमें रिस्ट जॉइंट है, ये आपका रिस्ट जॉइंट हो गया, और जो दूसरा एल्बो जॉइंट है, ये दोनों इंक्लूड होना चाहिए किसके ऊपर, कैसेट के ऊपर। अब अगर कैसेट की लोकेशन आपने रख दी और यहाँ पे आपने दोनों जॉइंट को इंक्लूड भी कर दिए, फोर आर्म का Lateral view रख भी लिए, अब जो इसका हाफ पार्ट बचेगा इसे लीड डिवाइडर से आप कवर कर सकते हैं। आपको इतना एरिया, जितना एरिया सफिशिएंट है उतना एरिया आप ले सकते हैं और बाकी का एरिया जो अनएक्सपोज्ड एरिया उसे आप कवर अप कर सकते हैं।
देन अब आर्म को हमें जो ये आर्म है, जो ह्यूमरस है, इसे इस तरह एडजस्ट करना है सच दैट जैसे कि इसमें क्या हो, जो radial and ulnar styloid process है, यहाँ पे देखेंगे ये जो रेडियल है अल्नर स्टेरॉइड प्रोसेस है और इसके साथ साथ जो मीडियल एंड लेटरल एपिकोंडाइल है, ये क्या हो, एक दूसरे के सुप्रीम पोस्ट हो। सुप्रीम पोस्ट मतलब होता है वर्टिकल, एक दूसरे के ऊपर दूसरी चीज़ आना। जैसे यहाँ पे फिंगर देखेंगे, ये आपकी सुप्रीम पोस्ट ट्रू नहीं है, ये हल्की सी सुप्रीम पोस्ट है। यहाँ पे रेडियस अल्ना एकदम सुप्रीम पोस्ट POSITION में हो। नेक्स्ट पॉइंट क्या होगा, अब हमें क्या करना है, जो ह्यूमरस है, ह्यूमरस के लोअर एंड पे क्या करना है हमें, एक इमोबिलाइज्ड, इमोबिलाइज्ड करने के लिए हमें क्या करना है, एक सैंडबैग का यूज़ कर देना है। जैसे कि आप यहाँ पे एक सैंडबैग देखेंगे, और दूसरा हमें एक स्टेबल रखने के लिए एक हम हैंड के पास भी एक सैंडबैग का यूज कर सकते हैं, जिससे कि हमारी जो प्रोजेक्शन है Lateral view वो ट्रू Lateral view आ सके। सो नेक्स्ट पॉइंट है आपका direction and centering of the x-ray beam. अब बात करते हैं DIRECTION क्या होगी और CENTRING POINT क्या होगी किसकी, एक्सरे बीम की। एक्सरे बीम की जो DIRECTION होगी वो आपकी होगी वर्टिकल, यहाँ पे आपको देख रहे हैं वर्टिकल सेंटर है यूज होगी, और जो इसका सेंटर होगा ये कहाँ पे रखेंगे, जो फोर आर्म का एरिया है midway between wrist and elbow joint का, जो ये रिस्ट जॉइंट है एल्बो जॉइंट है, जो इसके बीच का एरिया है, यहाँ पे हम इसकी पॉइंट रखेंगे इसके मिडवे बिटवीन में किसकी, एक्सरे बीम की। क्लियर हो गया। पहले पॉइंट में था आपका Lateral view, Lateral view में हमने क्लियर कर दिया, जिसमें आपको इंटरनली रोटेट ये सैंडबैग हो गया, कैसेट हो गया, यहाँ पे रेडियस एंड अल्ना हो गई, ह्यूमरस हो गई, एल्बो जॉइंट हो गया, रिस्ट जॉइंट हो गया, हैंड हो गया, फ्लेंजेस हो गए, ये दोनों आपके सैंडबैग हो गए, ये आपका लीड डिवाइडर हो गया, यहाँ पे भी क्लियर हो गया। और DIRECTION एंड CENTRING POINT की बात होगी, ये भी हो गया। DIRECTION आपकी होगी वर्टिकल सेंटर यूज होगी। यहाँ पे दो पॉइंट है, जो DIRECTION होता है यहाँ पे एक होता है वर्टिकल, दूसरा होता है हॉरिजॉन्टल। हॉरिजॉन्टल जो हॉरिजॉन्टल है उसके रिगार्डिंग भी हम अभी डिस्कस करेंगे नेक्स्ट स्लाइड में। सो, अभी आपका यहाँ पे जो DIRECTION एंड CENTRING POINT है फोर आर्म के व्यू के लिए, यहाँ पे वर्टिकल सेंटर है यूज हो रही है, और इसके साथ साथ कहाँ पे इसके मिडवे बिटवीन जा रहा है, रिस्ट एंड एल्बो जॉइंट के मिडवे बिटवीन इसके CENTRING POINT जा रही है। नेक्स्ट पॉइंट है इसेंशियल इमेज कैरेक्टरिस्टिक, जो इमेज की विशेषता हमें जरूरत है वो कौन कौन सी होगी। So both the elbow and wrist joint, तो जो रिस्ट जॉइंट है और जो एल्बो जॉइंट है ये दोनों हमें इंक्लूड करना है और हमें इस तरह से एक्सरेज करना है जिससे कि क्या हो, दोनों की इमेज क्लियर हो सके। नेक्स्ट पॉइंट, बोथ जॉइंट को हमें इस तरह सीइंग करना चाहिए जिससे कि हमारा ट्रू Lateral POSITION आ सके, और इसके साथ साथ जो radial and ulnar styloid process है और इसके साथ साथ जो दो medial and lateral epicondyle humerus की, ये दोनों क्या हो, सुप्रीम पोस्ट हो किसके, एक दूसरे के।
अब यहाँ पे Lateral Projection के कुछ व्यू है, यहाँ पे ANATOMY है, जैसे कि आपका स्टेलॉइड प्रोसेस ऑफ, जैसे अभी हम समझा रहे थे अल्ना स्टेलॉइड प्रोसेस हो गया, ये आपका रेडियल स्टेलॉइड प्रोसेस हो गया, ये रेडियस बोन हो गई, अल्ना बोन होगी, यहाँ पे रेडियल हो गया, रेडियल नेक हो गया, रेडियल हेड हो गया, कैपिचुलम हो गया, लेटरल एपिकोंडाइल हो गया, मीडियल एपिकोंडाइल हो गया, कोरोनोइड फोसा हो गया, ह्यूमरस होगी। यहाँ पे ये सब ANATOMY है, यहाँ से आप इन्हें याद भी कर सकते हैं। दोनों पॉइंट को हम कवर अप कर चुके हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, अगर हम इंपॉर्टेंट नोट्स के रिगार्डिंग बात करें, जैसे कि कोई ट्रोमा केसेस आ जाए, अभी तक तो था कि हमारा एपी व्यू हम कर रहे थे, दूसरा हम Lateral view कर रहे थे। सम कंडीशन में ऐसा होगा कि कुछ ऐसे केसेस आएंगे जिसमें कि क्या हो, हैंड को हम मूवमेंट नहीं कर सकते, मूव नहीं कर सकते। मतलब कि अगर जो हम लास्ट स्लाइड में कर रहे थे इसे हम 90 डिग्री पे फ्लेक्स नहीं कर सकते, 20 डिग्री पे नहीं कर सकते। सो उस समय हमें क्या-क्या पॉइंट करने होते हैं हमें वो समझना है। अभी हमारा इंपॉर्टेंट नोट्स है। अब इंपॉर्टेंट नोट्स में क्या है, इन ट्रोमा केसेस, किसी भी ट्रोमा केसेस में it may be impossible to move the arm into, अगर आपको ऐसा लगे कि जो आर्म है या हम बोले कि जो फोर आर्म है इसे मूव नहीं कर सकते, सो उसमें कोई भी आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। उसमें आप एक मॉडिफाइड टेक्निक का यूज कर सकते हैं। ये डायग्नोस्टिक या किसी भी हॉस्पिटल में इजीली तरीके से कर सकते हैं। अब हम इसे समझते हैं कि हम करेंगे कैसे। आखिर कोई ट्रोमा केसेस आ जाए, ट्रोमा केसेस का मतलब है एक्सीडेंटल केस, कोई भी एक्सीडेंटल एरिया आ जाए तो उसमें हम कैसे करेंगे, उस पॉइंट को हमें इस वीडियो में समझना है। सो फर्स्ट पॉइंट है, if the limb can not move, अगर आपका जो ये लिम्ब जा रही है ये अगर मूव ना हो तो हमें क्या करना है, ये सेम रखना है। देन हमें एक क्या लेनी है, हॉरिजॉन्टल बीम यूज में लेनी है। अभी जैसे हमने लास्ट स्लाइड में एक पॉइंट समझाया था कि वर्टिकल रे और हम हॉरिजॉन्टल रे, तो यहाँ पे क्या लेनी है, हॉरिजॉन्टल रे यूज में लेनी है और ये आपको स्ट्रेट रखना है। यहाँ पे एक ब्लॉकर का यूज कर सकते हैं। अगर इन केस अगर डायग्नोस्टिक है किसी भी आप जहाँ पे वर्क कर रहे हो वहाँ पे अगर ब्लॉकर नहीं है तो यहाँ पे आप पिल्लो का भी यूज़ कर सकते हैं या टावल का यूज लेयर बना के कर सकते हैं। अब इसमें हमें ध्यान क्या देना है, अभी तक तो हमारा ये क्या था, जो आपका एक्सरे कैसेट था ये ट्रोमा केसेस में वर्टिकल रे यूज होगा और यहाँ पे जो बीम होगी वो हॉरिजॉन्टल रे होगी। कैसेट क्या होगा, वर्टिकल में यूज होगा और जो बीम होगी वो हॉरिजॉन्टल होगी। अब इन दोनों पॉइंट में सेम वही करना है। अगर हम Lateral view कर रहे हैं तो Lateral view में क्या करना है, हमें दोनों इंक्लूड करना है। क्या क्या, रिस्ट जॉइंट करना है और यहाँ पे हमें क्या करना है, एल्बो जॉइंट इंक्लूड करना है, जिससे कि हमारी दोनों ट्रू Lateral Projection आ सके। यहाँ पे आप सेम, आप जैसे कि हमारा एपीयू था, लेकिन यहाँ पे हम हॉरिजॉन्टल रे से हम एक, आ, एक सफिशिएंट इमेज को हम ट्रू Lateral view हम प्रोड्यूस कर सकते हैं, उसका रेडियोग्राफ हम इजीली तरीके से कर सकते हैं। और कोशिश करिए कि आपको ये फर्स्ट अटैम्प्ट में हो जाना चाहिए, इसे ज़्यादा भी हैंड को ज़्यादा हिला हिलाना नहीं चाहिए, ज़्यादा मूव नहीं करना चाहिए।
इसके लिए आप एक तरीका, एक टेक्निक हम बोले तो आप यूज कर सकते हैं। जैसे कि अगर कोई भी ट्रोमा केसेस आता है तो उसमें सबसे पहले मशीन को रेडी रखें। मशीन के साथ साथ उसमें जो भी आपको Kvp देना है, जो भी आपको एम एस देना है, उस FACTOR को पहले से रखें। आप FFD को पहले से रखें, जिससे कि क्या हो, पेशेंट को ज़्यादा पेन ना होते हुए आप इजीली तरीके से उस केस को आप कर सकते हैं। अगर हम रेडियोलॉजिकल कंसीडरेशन की बात करें, इसमें क्या होते हैं, दो FRACTURE होते हैं। पहला होता है ग्लेजी FRACTURE और दूसरा होता है मोन्टेजिया FRACTURE. ये आपका ग्लेजी FRACTURE है, ये मोन्टेजिया FRACTURE है और ये आपका ग्लेजी FRACTURE है। अब इसमें जो रेडियोलॉजिकल कंसीडरेशन में जो ग्लेजी FRACTURE है, ये क्या होता है, there is a fracture of the radius with dislocation of the distal ulna. तो यहाँ पे आप देख रहे हैं ये आपका ग्लेजी FRACTURE है। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है, ये आपका रेडियोलॉजिकल कंसीडरेशन में ये आपका मोन्टेजिया FRACTURE है। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं ये मोन्टेजिया FRACTURE है, इन दोनों में आपको सीन हो चुका है। अब रेडियोलॉजिकल कंसीडरेशन में हमें क्या करना है, इन Forearm FRACTURE, अगर हमें कोई भी Forearm का FRACTURE आता है, देयरफॉर इसलिए both ends of both joints. अब हमें क्या करना होता है, जो दोनों एरिया है, जैसे कि हमारा जो रिस्ट जॉइंट है और जो एल्बो जॉइंट है और इसके साथ साथ बोथ बोन्स, मतलब कि जो हमारा अल्ना और रेडियस है, इन दोनों को हमें क्लियर तरीके से करना होता है। जिसमें हमें क्या करना होता है, proximal and distal radio ulnar joint. अब हमें क्या करना होता है, जो हमारा रेडियो और अल्नर जॉइंट है इसे क्लियर करना होता है, इसे हमें क्लियर डेमोन्स्ट्रेट करना होता है। अगर हम यहाँ पे एक और पॉइंट की बात करें, इसमें आप FACTOR क्या रखेंगे, अगर कोई भी आप Lateral view कर रहे हैं तो सो यहाँ पे अगर आप FFD यूज करते हैं तो 40 इंच की कर सकते हैं, लेकिन अगर आप FFD को डिक्रीज करके आप 28 पे भी लाते हैं तो आपकी इमेज एकदम क्लियर आएगी। और क्लियर के साथ साथ इसमें जो FACTOR रखेंगे Kvp and एम एस की बात करें Lateral view में, तो Kvp आप अगर 800 की एम ए की मशीन पर कर रहे हो तो 54 रखेंगे, आपकी क्लियर इमेज आएगी। एम एस को अगर हम बात करें तो 10 रखेंगे, क्लियर इमेज आएगी। अगर 500 पे कर रहे हैं तो 56 Kvp रखिए और यहाँ पे आप 10 या 12 का एम एस का यूज कर सकते हैं। अगर 300 पे एम ए पे कर रहे हैं तो आप 52 Kvp रखिए, 12 का एम एस रखिए, क्लियर इमेज आ जाएगी। इन केस अगर आप 100 एम ए की मशीन पे वर्क कर रहे हैं तो आप 54 Kvp रखिए और जो एम एस है ये 14 या 16 रखेंगे या 12 रखेंगे तो आपकी इमेज क्लियर आ जाएगी। सो, आज का एक पॉइंट था जिसमें हमने Lateral Projection के रिगार्डिंग एक एक पॉइंट करके हमने सारे समझा दिए, सारे पॉइंट डिस्कस हो चुके हैं। हमने POSITION भी समझा दी है, POSITION क्या होगी, DIRECTION भी बता दिया गया है, FFD भी बता दी गई है, FACTOR भी बता दिया गया है और इसके लिए अलारा प्रिंसिपल का यूज कर सकते हैं। ALARA principle that means TDS, जिसमें हमें टाइम देखना होता है, डिस्टेंस और हमें सील्डिंग मेंटेन करनी होती है, इनका भी यूज कर सकते हैं। और आप एक बेस्ट इमेज किसी भी डायग्नोस्टिक, किसी भी हॉस्पिटल में सफिशिएंट तरीके से आप इसे यूज में ला सकते हैं। सो, आ, आज के हमारा एक छोटा सा टॉपिक था जिसमें हमने Lateral view के बारे में एक एक पॉइंट करके समझा दिए। मिलते हैं एक नए।